नमस्ते दोस्तों, मैं Sumila Rawat family and kitchen garden में आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से अपने बीजों के साथ आई हूँ और बीज तो मैंने ख़रीद लिए हैं, पर इनको मैंने अभी लगाना शुरू नहीं करा है इनको। तो आज मैं तैयारी कर रही हूँ बीजों को लगाने की। ये देखिए तो यहाँ पर मैंने देखिए ये रखा हुआ है पानी और यह बीज है मेरे, ये देखिए, ये बीज मेरा। तो यहीं पे मैंने अपने बीज निकाल लिए हैं, ये देखिए। यहीं पे मेरे ये खीरे के बीज हैं और यहाँ पर मेरे ये देखिए मैंने रखा हुआ है करेले का बीज और यहाँ पर मेरा गोल घिया है यहाँ पर। और ये जो है, ये वाला घिया मेरा देखिए, लंबे वाला घिया है ये। और यहाँ पर ही मैंने अभी भिंडी के सीड्स रखे हुए हैं, ये देखिए इसके अंदर भिंडी के सीड्स हैं। तो ये यहाँ पे मैंने तोरी के रखे हुए हैं और यहाँ पर मेरा है ये सीताफल के। तो ये सब मैंने रख लिए हैं और यहाँ पर मैं किस चीज़ें भिगोऊँगी मैं आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर मैंने ले लिया है पानी थोड़ा सा और यहाँ पर जो ये मेरी बोतल रखी हुई है, ये गौमूत्र है। तो ये गौमूत्र मैंने इतना सा निकाल लिया है, देखिए कितना सा मैंने लिया है, देखिए इस पानी में मिलाने के लिए। तो ये पानी में मैं गौमूत्र मिला लूँगी। ये देखिए मैंने गौमूत्र इसमें मिला लिया है पानी में और सारे जितने भी बीज हैं मेरे, मैं सारे इसमें डिप कर लूँगी, सारे बीज मैं इसमें डालूँगी ताकि जो कुछ भी इसमें कीट हो, कुछ हो, जैसे कि रोग मुक्त जिसे कहते हैं कि रोग, जो कुछ रोग ना लगे हमारे पौधे में, तो उससे सबसे पहले हमको अपने बीजों को ही रोग मुक्त करना है, रोग से बचाना है, तब जाके हमारे आगे हम इसका काम शुरू होगा कि ये आगे किस तरीके के हमें फल देगा, किस तरीके के हमें सब्जी देगा। तो इसको हमें जो हमारा जो है गौमूत्र जो होता है ना, वो बीजों को रोग मुक्त करने के लिए ही हम इसमें बीजों को भिगोते हैं। तो पानी में हमने थोड़ा सा दो तीन बूंदें हमने उसकी ले ली हैं यहाँ पर, और यहाँ पर ही मैं देखिए ये सीताफल के मेरे बीज हैं, सारे बीज मैं इकट्ठा डाल दूँगी। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने ये रखे हुए हैं घिया, गोल घिया हमारा, ये देखिए। और यहीं पे ही मैं अपने करेले के बीज मैंने इसमें डाल लिए हैं, ये देखिए। और यहीं पे मेरे ये बीज हैं, ये देखिए खीरे के बीज हैं, ये देखिए। तो ये भी मैं इसमें भिगो लेती हूँ। ये सब मैंने बीज इसमें डाल लिए हैं। यहाँ पे मैं ये मेरे ये भिंडी वाले, भिंडी के बीज हैं, देखिए, ये देखिए भिंडी के बीज भी मैंने इसमें डाल लिए, ये देखिए। तो सारे बीज मैं इसमें भिगो चुकी हूँ, इसमें डाल दिया है मैंने, और ये मैं इसको छोड़ दूँगी पाँच सात घंटे के लिए ऐसे छोड़ के रखूँगी, यानी कि मैं सीधा इसको कल निकालूँगी इसमें से, आज के लिए मैं छोड़ दूँगी। और गौमूत्र में मैंने इसको डीप करा है, दो चार बूंदों में गौमूत्र डाल के, तो ये डाल दिया मैंने इसमें। तो यही सब मैंने आज इसमें किया है, आपको दिखाया कि गौमूत्र जो है ना, रो बीजों को सबसे पहले हमारे बीज ठीक होंगे तो आगे हमारा जो है हमारा पौधा भी सही निकलेगा, और पौधा सही निकलेगा तो उसमें हमारा जो फूल और फल जो है, सब्जी जो है वो अच्छे से बनेगी। तो इसीलिए गौमूत्र का जो है वो रोग मुक्त करने के लिए ही होता है। और इसका गौमूत्र का हम अपने पौधों में स्प्रे भी कर सकते हैं, जैसे थोड़ा थोड़ा बड़ा पौधा हो जाए, जैसे आ, हमारा जैसे एक फुट का हमारा पौधा हो जाता है, जैसे इस तरीके का इतना हमारा पौधा बन जाएगा। देखिए, यहाँ से टेबल से मैं दिखा रही हूँ आपको, इतना हमारा पौधा बन जाता है इतना। तो उसके बाद हम इसमें अब अपना गौमूत्र का जो है स्प्रे करेंगे अपने पौधे में, तब स्प्रे करेंगे। उसके बाद फिर थोड़ा और बड़ा हो जाता है, जब हमारे फूल निकलने के तादाद में हो जाते हैं तो फिर तब हम एक बारी स्प्रे करेंगे और एक बारी तब करेंगे जब हमारा फल बनने वाला होता है, यानी कि सब्ज़ी हमारी बनने वाली होती है, उसमें निकलने वाली एक बारी हम तब इसका स्प्रे करेंगे तो हमारे पौधे में कोई भी कीट नहीं लगता है और जो हमारी सब्ज़ी होती है रोग मुक्त हमको मिलती हैं, एकदम कोई उसमें कीड़ा वीड़ा और कोई भी फंगस नहीं लगता। तो इस तरीके से हमारा गौमूत्र बहुत काम आता है। ये देखिए मैं जो आपको दिखा रही हूँ, मेरा गौमूत्र है, मैं गाँव से लेके आई हुई हूँ इसमें, इस गौमूत्र को। तो ये मैं इसी स्प्रे कर रहा हूँ, उससे हम अपने पौधों में स्प्रे भी कर सकते हैं और इसको स्प्रे करने से हमारे फूल फल बहुत ज़्यादा बनते हैं। और इसको हम मिट्टी में भी डाल सकते हैं, जैसे पानी में अभी हम घोल के पानी में थोड़ा सा एक लीटर में एक ढक्कन डाल के और इसको हम अपने गमले में भी डाल सकते हैं, मिट्टी में भी। तो मिट्टी में भी डालेंगे तो मिट्टी हमारी इसकी जड़ें जो है ना, इससे हमारी पावरफुल हमारी जड़ें हो जाती हैं, ताकतवर हो जाती है, पौधा को आगे फूल और फल देने के लिए वो एकदम सही रहता है। और ये जो है यहाँ पर मेरे ये भिंडी के बीज रखे हुए हैं, यहाँ पर मेरे जो है पत्ते वाली सब्जी है, ये देखिए, ये लाल लाल चौलाई और ये हरी वाली चौलाई है यहाँ पर, और ये मेरा है, है यहाँ पर पालक, जो गर्मियों में लगने वाला पालक है वो है ये पालक। तो इन दोनों को मैं सीधा डायरेक्ट इस ऐसे ही मैं अपने गमले में डालूँगी। तो मैं दिखाती हूँ आपको अपने इस, इनको भी गमले में डाल के किस तरीके से मैं डालूँगी इनको भी। तो यहाँ पर मैंने कर दिया है इनको इस पानी में डीप, ये देखिए गौमूत्र डाल के, और ये देखिए हो गया है। अब इसको छोड़ देती हूँ मैं यहाँ पे, जैसे ये गीले होते रहेंगे वैसे फिर ये नीचे की तरफ को बैठ जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ये इसको डीप कर लिया, बाकी अब इसको देखेंगे कल। अब यहाँ पे मैं लेके चलती हूँ बाहर गौमूत्र को, अपने ये वाले पत्ते वाले जो है ये इनकी सीड्स को, पत्ते वाले सीड्स जो हैं, पत्ते वाले जो बीज हैं, उनको मैं बाहर लगा के दिखाती हूँ आपको। चलती हूँ फिर बाहर, आगे मैं बाहर। और यहाँ पर मैंने ये देखी, ये जो मेरा ये है इसमें मैंने गुड़ाई कर ली है। यहाँ पर ही मैं लाल वाली चौलाई अपनी लगाने वाली हूँ। ये देखिए लाल वाली चौलाई है, इसके मैंने निकाल लिए इसके बीज अंदर से। यहाँ पे मैंने रखा हुआ है, ये देखिए अपना एक पानी रखा हुआ है और इस पानी में मैं डालूँगी एक ढक्कन, ये देखिए गौमूत्र। ये डालने के बाद इस पानी को मैं इसमें डाल दूँगी ताकि हमारी मिट्टी भी जो है उपजाऊ बन जाए और हमारी मिट्टी में भी कोई कीट वीट ना रहे, कोई जैसे दीमक और फंगस उंकस लग जाती है, इस तरीके का कुछ ना हो। और हमारी जो है हम बीज जो डालें और वो फट से हमारे ऊपर आ जाए। इसको हमने गौमूत्र में नहीं डाला है तो हमने इसकी मिट्टी में गौमूत्र डाल दिया, तो वो एक ही बात है, मिट्टी में गौ गौमूत्र मिला मिल मिल चुका है हमारा। तो अब हम इसको डालेंगे, तो मैं दिखाती हूँ आपको किस तरीके से हम डालेंगे इसमें।
तो मैंने यहाँ पे एक देखिए गत्ता ले लिया है, इसमें मैं डाल लूँगी मिट्टी। देखिए मैं ये यहाँ पे मेरी मिट्टी रखी बनी हुई, यहाँ पे मैं मिट्टी रख लूँगी। किस तरीके से डालना है, इसके बहुत बारीक बारीक सीड्स हैं ना, किस तरीके से हम डालेंगे वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, और इसमें हम इसको मिला देंगे। इसके जो बीज हैं, बहुत बारीक बारीक बीज हैं तो इस तरीके से हम इसमें डाल लेंगे बीज को। ये ऐसे करने से ना एक ही जगह में बीज नहीं पड़ते, सारे अलग अलग फैल के डलते हैं। ये देखिए मैंने ये बीज इसमें इतने सारे बीज मिला लिए हैं। ये देखिए। तो ये मैंने इसमें बीज डाल लिए हैं, अब इसको हम इसमें मिला लेंगे अच्छे से। इस तरीके से मिला लेंगे और हमारे मिट्टी में बीज मिल चुका है अच्छे से। इस तरीके से मिला लिया है। अब हम इसको उठा के और इस तरीके से यहाँ पे इस तरीके से बुरक देंगे मिट्टी के साथ। तो हमारे बीज भी इसमें आराम से इसमें चले गए। इस तरीके से करेंगे। ये देखिए। तो ये देखिए हमारे बीज हो गए हैं, इसमें डल गए हैं। ऊपर से हम हल्की हल्की इसमें मिट्टी डाल देंगे। तो ये हमारे लग गए हैं लाल साग का बीज हमारे डल चुके हैं। और मिट्टी भी मैंने पहले गौमूत्र से रोग मुक्त कर दी है। तो ये इस तरीके से इस वाला बीज जो है लाल वाली चौलाई या हरी वाली चौलाई का इस तरीके से ही बीजों को लगाया जाता है। जो मिट्टी में लगते हैं, जो बीज बहुत बारीक होते हैं, उनको इसी तरीके से लगाया जाता है। तो अब इसको मैंने देखना कि कितने दिन के बाद इसमें से बीज निकलते हैं। और जब इसमें बहुत सारे बीज निकल जाएँगे तो दूसरी जगह भी मैं पौधों को जब थोड़ा बड़े हो जाएँगे तो उसको मैं दूसरी जगह भी शिफ्ट करूँगी, दूसरी जगह भी लगाऊँगी। थोड़ा इसी में रहने दूँगी, बाकी के मैं दूसरी जगह लगाऊँगी। तो फिर चलते हैं फिर मैं अब मैं आपको दिखाती हूँ कि यहाँ पे मैं देखिए, ये मेरे प्याज लगा हुआ है, प्याज प्याज की मैंने यहाँ पे पौध लगा के देखिए पौधा है। तो ये लगा के मैं अपना दिखाती हूँ मैंने कहाँ पे इनको लगाना है, वहीं पे मैं लेके जा रही हूँ। ये देखिए साइड में मैंने डाले हुए हैं, ये देखिए, और कितनी अच्छी मेरी ये पौध हो रखी है। तो इसको मैं कहाँ पे लगाऊँगी वहाँ पे आपको दिखाती हूँ। तो दोस्तों मैं यहीं पे देखिए, यहाँ पे साइड में थोड़ी सी मेरी ये जगह है, यहीं पे मैं प्याज लगाऊँगी यहाँ पर। और ये देखिए मेरी प्याज, ये देखिए पौध ये है प्याज की पौध, प्याज की पौध ही लगाने के लिए आई हुई हूँ मैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो है इतनी बड़ी बड़ी मेरी ये देखिए प्याज की पौध हो गई है, तो इतनी बड़ी मैं नहीं लगाऊँगी, इसको थोड़ा सा मेरे को कट करना, मैं कट करके आपको दिखाती हूँ, क्योंकि काट के लगाने से बहुत अच्छी तरीके से हमारे जो नीचे से हमारा ये जो बनेगा हाँ प्याज बहुत अच्छा बनता है। तो इतनी इसकी जो ग्रोथ, इतनी जो प्याज के पत्तों की इतनी ज़्यादा ग्रोथ हो गई है, इसको हमको कट करना है, कट करके ही हमें यहाँ पे लगाना है। तो दिखाती हूँ फिर मैं आपको।
ये देखिए, प्याज के मैंने ये देखिए पत्ते कट कर लिए हैं इसमें से, ये देखिए। और ये जो प्याज के पत्ते निकले हैं, इनके मैं किसी हरी सब्ज़ी में डाल दूँगी, चाहे मूली के पत्तों की सब्ज़ी में डालूँगी, किसी भी हरी सब्ज़ी में, ये मेरे काम आ जाएँगे, मैं इसका फेंकूँगी नहीं, क्योंकि ये प्याज के ही पत्ते हैं। इनको मैं रख देती हूँ साइड में तो इनको लगाना शुरू करती हूँ अब मैं, और आपको दिखाती हूँ लगा के। ये देखिए कितनी अच्छे तरीके से हो रखे हैं मेरे की जड़ें। तो सारे मैं मुझे लगाऊँगी, फिर मैं आपको दिखाती हूँ फिर लगा के किस तरीके से लगाना है। एक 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 को इस तरीके से लगाते चले जाएँगे। ये देखिए, ऐसे रोपते चले जाएँगे जिस तरीके से ऐसे देखिए इस तरीके से, और इसके इस तरीके से लगा देंगे। थोड़ी थोड़ी दूरी में हमें लगाना है इस तरीके से, देखिए इस तरीके से हल्के हाथों से लगाना है ताकि हमारी जड़ ख़राब ना हो। इस तरीके से थोड़ी दूरी छोड़ छोड़ के लगाना है हमें। इस तरीके से मैं लगा के, मैं सारी लगा के आपको दिखाती हूँ अभी। दोस्तों मैंने यहाँ पे देखिए, ये दिख रही होंगी आपको, मैंने प्याज इसमें लगा दी है सारी। ये देखिए, अब मैं इसमें पानी डालूँगी। ये देखिए सारे में मैंने लगा दिए, जितनी मेरे पास प्याज थी मैंने सारी इसमें लगा दी है। देखो होती कि नहीं होती, जब मैं अपडेट आपको देती रहूँगी। इसी के साथ ही मैं अपनी वीडियो करती हूँ समाप्त। इसी के साथ ही मैं अपनी वीडियो करती हूँ समाप्त। आपको अच्छी लगी है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। यहीं पे देखिए मेरी ये मूलियाँ लगी हुई हैं, ये देखिए, और मूलियों की पत्ती की सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। तो नमस्कार, मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका। मिलते हैं फिर कल नई एक नई वीडियो के साथ।